सो हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी का poshan tracker App की एक नई वीडियो में। तो आइए आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे poshan tracker App में किसी भी लाभार्थी का हम लोग न्यू रजिस्ट्रेशन कैसे करेंगे, इसमें क्या-क्या, अ, जो ज़रूरी बातें हैं उसको यहाँ पे ध्यान में रखते हुए रजिस्ट्रेशन करना है। साथ ही साथ यहाँ पे आपको बताते चलें कि अभी जो फ़िलहाल अपडेट आया हुआ है 14.0 का, तो अगर आप सभी आंगनबाड़ी सेविकाएँ poshan tracker App 14.0 को अपडेट नहीं की हैं तो सबसे पहले आप लोग जाइए प्ले स्टोर में और वहाँ से poshan tracker लिख के सर्च कीजिए और उसको अपडेट कर लीजिए, क्योंकि अगर आप लोग अपडेट नहीं करते हैं तो आपका जो पिछला वर्जन है वही आपको दिखाएगा और वहाँ पे जो जो नया बदलाव किया जाता है वो वहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो आप लोग 14.0 को अपडेट ज़रूर कर लीजिए। चलिए इस वीडियो में हम आपको बताएंगे किस प्रकार से न्यू रजिस्ट्रेशन करना है। जैसे कि 14.0 में अगर आप लोग अपडेट करते हैं तो आपको यहाँ पे बदलाव देखने को मिल जाएगा। जैसे कि ये जो बदलाव है सभी लाभार्थियों की कैटेगरी में दिख रहा है कि हमने कितने लाभार्थी को यहाँ पे ऐड किया है, ये सभी बदलाव आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। जैसे जैसे अपडेट आता है तो कुछ ना कुछ यहाँ पे चेंज होते रहता है। तो चलिए फ़िलहाल हम आपको इसमें, अ, गर्भवती महिला की कैटेगरी को ऐड करके दिखाएंगे, यानी न्यू रजिस्ट्रेशन करेंगे। तो यहाँ पे आप लोग दो तरीकों से न्यू रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। यहाँ पे जिस कैटेगरी में आपको रजिस्ट्रेशन करना है उस कैटेगरी को ओपन कीजिएगा। ओपन करने के बाद यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन वाले पे क्लिक कीजिएगा तो आपका यहाँ पे रजिस्ट्रेशन फॉर्म खुल जाएगा और यहाँ से आप उसको रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। दूसरा तरीका क्या है, यहाँ से बैक आएंगे और यहाँ पे जो प्लस वाला आइकन दिखाई दे रहा है, इस प्लस वाले आइकन से भी जाके आप यहाँ पे, अ, न्यू रजिस्ट्रेशन किसी भी लाभार्थी का कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे भी गर्भवती महिला का लिस्ट है, यहाँ पे हम इसको ओपन करेंगे तो उसी का फॉर्म यहाँ पे खुलेगा। गर्भवती महिला का यहाँ पे सारा डिटेल्स भरा जाएगा। चलिए इसमें क्या-क्या मांग रहा है, इसमें कैसे रजिस्ट्रेशन होगा उसका पूरा डिटेल्स हम आपको समझा देते हैं। देखिए फर्स्ट नंबर में पूछ रहा है नेम ऑफ pragnentwoman, यानी उस म-, गर्भवती महिला का यहाँ पे नाम डाला जाएगा। दूसरा में ऑप्शन है पति का नाम, यहाँ पे उस प्रेग्नेंट महिला के पति का नाम लिखना है। तीसरा में पूछ रहा है आधार संख्या, तो यहाँ पे आपको आधार संख्या डाल देना है। चौथा नंबर में है यहाँ पे, अ, हेल्थ आईडी, तो हेल्थ आईडी अगर पता नहीं है तो आप इसको ऐसे ही छोड़ दीजिएगा। और यहाँ पे पांचवा में क्या है, जन्म की तारीख, तो जन्म की तारीख और आधार संख्या और जो भी लाभार्थी का नाम है वो सही सही होना चाहिए, यानी कि आपको, अ, आधार के साथ यहाँ पे जो भी डिटेल्स है मैच करके यहाँ पे डालना है, क्योंकि अब आप लोग को पता ही है कि जब भी हम लोग रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो आधार में जो भी डिटेल्स रहेगा उसी के अनुसार करेंगे तो आपका आधार वेरीफाई साथ ही साथ हो जाएगा। तो आप लोग इस प्रकार से यहाँ पे सभी डिटेल्स को मिलान करके यहाँ पे डालिएगा। उसके बाद यहाँ पे उस गर्भवती महिला का मोबाइल नंबर डाल दीजिए या घर के किसी भी मेंबर का मोबाइल नंबर डाल दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन सेलेक्ट करना है कि वो गर्भवती महिला कितने महीने से प्रेग्नेंट है। तो यहाँ पे आपको, अ, एरो वाले पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सभी डिटेल्स खुल के आ जाएंगे। तो आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है कि वो कितने महीने से गर्भवती है, जो भी यहाँ पे मंथ चल रहा है उसका यहाँ पे आप लोग डाल दीजिएगा।
फिर उसके बाद यहाँ पे आपसे पूछा जाएगा क्या यह आपकी पहली गर्भावस्था है, तो आपको हाँ और नहीं सेलेक्ट करना है। अगर ये पहली गर्भावस्था है तो हाँ पे सेलेक्ट कीजिएगा और पहली गर्भावस्था नहीं है तो नहीं पे सेलेक्ट कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे पूछ रहा है क्या पहले गर्भपात हुआ है, अगर हुआ है तो हाँ डालिएगा और नहीं हुआ है तो नहीं डालिएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको एल एम पी डेट लिखना है, यानी कि मासिक धर्म जो भी है उसको यहाँ पे आपको डाल देना है। तो चलिए यहाँ पे हम सभी डिटेल्स भर के आपको सबमिट करके आगे दिखाते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमने उस pragnentwoman का जो नेम है वो यहाँ पे डाल दिया है। जैसे कि आधार कार्ड पे जिस प्रकार से नाम दिया रहेगा उसी प्रकार से आपको यहाँ पे अ, अक्षर बाई अक्षर यहाँ पे आपको मिलान करके लिखना है। फिर यहाँ पे आधार संख्या सही सही लिखना है जो आधार कार्ड पे दिया रहेगा। उसके बाद यहाँ पे आपको आधार कार्ड पे जिस प्रकार से जन्म तिथि रहेगा उसको यहाँ पे डाल देना है। यहाँ पे सभी डिटेल्स भरने के बाद आपको एंड में क्या करना है, यहाँ पे जो सबमिट वाला ऑप्शन है इस सबमिट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट करेंगे तो रिकॉर्ड सफलतापूर्वक बनाया गया, यानी कि यहाँ पे जो लाभार्थी का हमने रजिस्ट्रेशन किया है वो यहाँ पे आ जाएगा। चलिए अब हम यहाँ पे देख लेते हैं कि जिसका रजिस्ट्रेशन किया है वो यहाँ पे क्या दिखा रहा है। जैसे कि हमें हमने अभी यहाँ पे प्रीति कुमारी का रजिस्ट्रेशन किया है, लेकिन अभी यहाँ पे अनवेरीफाइड दिखा रहा है। तो अब आपको क्या करना है, यहाँ पे अनवेरीफाइड वाले पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको वेरीफाई करने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, वेरीफाई वाले पे क्लिक कर देना है। आप जैसे ही वेरीफाई वाले पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सभी डिटेल्स आ जाएगा उस लाभार्थी का। अब यहाँ पे आपको आधार वेरीफाई करना है, तो यहाँ पे आधार वेरीफाई करने का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको वेरीफाई आधार वाले पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो देखिए Aadhaar verification complete, back to home, यानी कि आपका आधार वेरीफाई कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ पे अब आएंगे बैक और यहाँ पे देखेंगे कि जो लाभार्थी का हमने रजिस्ट्रेशन किया है उसका यहाँ पे ग्रीन का जो सिंबल है वो आ चुका है, यानी इस लाभार्थी का आधार वेरीफाई हो चुका है। तो यहाँ पे आप लोग इस प्रकार से गर्भवती महिला का रजिस्ट्रेशन यहाँ पे अब आप लोग आसानी से कर पाएंगे। तो उम्मीद है कि हमने आपको इस वीडियो में गर्भवती महिला का न्यू रजिस्ट्रेशन कैसे करना है इसकी पूरी डिटेल्स बता दी है। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का हमारे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।